गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? कल मैंने किया था लाइव, आप लोगों ने देख लिया होगा, उसमें सजेशन था राजस्थान से रिलेटेड, तो वो देख लेना वीडियो ना देखी हो तो। अभी हम देंगे आपको हिंदी grammar की प्रैक्टिस सेट। पिछले एक साल से कंटिन्यू आ रहा है और डेली आता है सेवन ए एम पर। इसकी प्लेलिस्ट बनाई हुई है, कमेंट बॉक्स में वो पिन होगी, वो देख लेना। Rahul Pandey official Telegram channel है, वहाँ से इसकी पीडीएफ मिलेगी। जितने भी न्यू स्टूडेंट आए हैं तो वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेंगे चैनल को, क्योंकि बहुत कुछ आपसे को यहाँ से सीखने को मिलेगा ही मिलेगा। बाकी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस कराएँगे, tricks बताएँगे और डीपली एक्सप्लेन करेंगे। पहले क्वेश्चन से स्टार्ट कर देते हैं। देखो, दो शब्द दे रखे हैं, एक तो कृत्रिम और सर्वाधिक, इनके ना सही विलोम पूछ रहा है। अब देखो आजकल ना ये पैटर्न चेंज कर दिया इसने, एक साथ दो दो तीन तीन पूछने लग गया है। तो कृत्रिम का क्या होता है? कृत्रिम का होता है प्राकृतिक, प्राकृतिक या नैसर्गिक। प्राकृतिक न मिले ना तो आप क्या लगाएँगे? नैसर्गिक। और सर्वाधिक का होता है न्यूनतम। आंसर हो जाएगा सी। आगे बढ़ जाएँगे। नेक्स्ट है, मौसम किस भाषा का शब्द है? देखो मौसम ना खराब हो जाए तो अरबों रुपए का नुकसान कर देता है। कैसे? ये तूफान आ जाते हैं, ये जितने भी तूफान आते हैं या बाढ़ आ जाती है, तो किस भाषा का है? अरबी। और शहद किस भाषा का है? अरबी। किताब किस भाषा का है? अरबी। वकील किस भाषा का है? अरबी। अदालत, ठीक है, औरत, ठीक है, ये सब इसी के हैं, याद रखना, ठीक है ना। और फारसी का क्या है? चश्मा, है ना। और हिंदी, हिंदी शब्द किस भाषा का शब्द है? फारसी भाषा का, ये भी बात रखना। और हिंदी किस अनुच्छेद में लिख रखी है अपने? 343 में से लेकर तीन सौ इक्यावन तक के अनुच्छेद में ना भाषा संबंधी प्रावधान किए गए, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट देखो, इसे आप पढ़ लेना गद्यांश को आराम से पॉज करके। इसमें से ना कुछ क्वेश्चंस मैं ले आया हूँ, वो क्वेश्चन लाया हूँ जो व्याकरण वाले, ठीक है। आप लोग कहते हैं व्याकरण के क्वेश्चन नहीं आते, तो मैं बताऊंगा कैसे। देखो ये आया है, विलोम बताना है कौन सा इसके जुड़ने से नहीं बनेगा। अ असफलता कर दोगे तो ये बन जाएगा, अविश्वास कर दोगे बन जाएगा, असत्य बन जाएगा, मगर ये अटल ये नहीं बनेगा, ये तो पहले से ही टल में अलग के अटल हुआ है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? बी। तो बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं grammar के अनसीन में। नेक्स्ट, पथ विमुखता नागदंशों से नहीं होती, तो पथ विमुख में कौन सा समास है? समास पूछ रहा है। समास का विलोम क्या होता है? व्यास। पदों की प्रधानता के आधार पर समास कितने प्रकार का होता है? चार। अर्थ के आधार पर छह, ठीक है, याद रखना। समास किसमें होता है? शब्दों में। संधि किसमें होती है? वर्णों में। पथ विमुख, पथ से विमुख, आंसर क्या हो जाएगा? अपादान, ठीक है, क्या लगा दोगे? अपादान तत्पुरुष, ठीक है। अगर कभी भी आपको सपुरुष, सभ्राता, सपरिवार, मतलब सा शब्द मिल जाए स, तो आप क्या लगाओगे? तो आप बहुब्रीहि लगा के आओगे, इसे याद रखना। और बहुब्रीहि एग्जाम्पल मतलब न दे रखा हो ऑप्शन में तो आप अव्ययीभाव लगाओगे, ठीक है, याद रखना। अगर ये नया फैक्ट मिला हो आपको तो प्लीज़ लाइक कर देना वीडियो को या शेयर कर देना। नेक्स्ट, मृत्यु मृत्यु आकर द्वार मेरे से क्या करेगी, इसमें विलोम पूछ रहा है। तो मृत्यु का क्या हो जाएगा? जीवित, जन्म और जीवन सब हो जाएँगे। अगर यहाँ पे उपयुक्त सभी न दे रखा होता तो मृत्यु का क्या होता? मृत्यु का हो जाता जीवन, ये जन्म, जन्म और मृत्यु, और जीवन का क्या हो जाता? मरण। ठीक है, तो मृत्यु का फिर क्या हो जाता? जन्म हो जाता, अगर ये यहाँ पे उपयुक्त सभी न दे रखा होता। अभी दे रखा है तो आंसर क्या हो जाएगा? डी। नेक्स्ट देखो, मैं न, मैं न धरती पर किसी का दास हूँ, इसमें पूछ रहा है कौन सी संज्ञा। संज्ञा कितने प्रकार की होती है? अर्थ के आधार पर होती है आपकी पांच प्रकार की। कितने प्रकार की? पांच प्रकार की। हाँ, तो क्वेश्चन था आपका कि दास में कौन सी संज्ञा है। मैंने संज्ञा बता दिया था आपको, अर्थ के आधार पर कितने प्रकार की होती है? पांच। ठीक है, एक चीज़ बता दूं, व्यक्तिवाचक जो संज्ञा होती है ना, इसका कभी बहुवचन नहीं बनता, ठीक है, याद रखना। और एक चीज़ और बता दूं, जैसे दास कह रहा है ना, तो दास क्या हो जाएगा? जातिवाचक। ठीक है, इस चीज़ को भी याद रख लेना। भाववाचक वो होते हैं जिन्हें आप देख नहीं सकते, छू नहीं सकते, वो सब भाववाचक में आते हैं। ठीक है, एक समूहवाचक भी आती है, इसे भी बहुवचन नहीं बनाती। जैसे सेना है तो सेना ऐसे ही लिखा जाता है, वृंद है ऐसे ही लिखा जाता है। ठीक है, इस चीज़ को याद रखना। गुच्छा है तो गुच्छा ही लिखते हैं हम, गुच्छाओं नहीं करते से। ठीक है, इस तरीके से याद रखना। आंसर क्या हो इसका? इसका हो जाएगा सी। अब अगर आप सोच रहे हो कि दास सर विशेषण क्यों नहीं है, तो दास से विशेषण बनता है दासता। दासता क्या बनता है? विशेषण। आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट, नेक्स्ट है सत्य का आवाहन। सत्य का आवाहन जिंदा है अभी, आवाहन का विलोम बताना है। आवाहन का हो जाएगा विसर्जन। जैसे गणपति विसर्जन करते हैं ना, और गणपति जी को पहले क्या करते हैं? आवाहन, बाद में क्या किया जाता है? विसर्जन। ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट, नेक्स्ट सत्य का आवाहन जिंदा है, इसमें सत्य का विलोम बताना है। तो सत्य का क्या हो जाएगा? सत्य का हो जाएगा विलोम नहीं है, सत्य का तत्सम बताना है। अच्छा एक चीज़ बताता हूँ, शब्द उत्पत्ति के आधार पर चार प्रकार के होते हैं, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। उसी में से बता रहा है कि क्या होगा, सत्य का हो जाएगा सच। क्या हो जाएगा? सच। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट इसमें से कौन सा पर्यायवाची नहीं है? किसका? बिटप का। बिटप का पर्णी होता है, गाछ होता है, द्रुम होता है, मगर ये यव नहीं होता। यव तो जौ का वो होता है क्या? तत्सम। आंसर क्या हो जाएगा? यव। ठीक है, क्योंकि ये पूछा था कौन सा नहीं है। पर्णी गाछ द्रुम होते हैं। ठीक है, याद रखना, पर्णी गाछ और द्रुम, पीजीडी, इस तरीके से थोड़ा सा याद रखना। देखो पर्णी तो ऐसे याद रख सकते हो, पत-, पर्ण मतलब क्या होता है? पत्ता। पत्ता किस पे होते हैं? बिटप पे होते हैं, पेड़ पे होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट है प्रादुर्भाव। प्रादुर्भाव में संधि बताना है, तो प्रादोह धन भाव, प्रादोह धन भाव, प्रादुर्भाव क्या हो जाएगा? विसर्ग संधि। यर संधि क्या होती है? या और बा से पहले आधे कोई वर्ण आ जाए, और या और वा क्या होते हैं दोनों? अर्धस्वर। इसीलिए अर्धस्वर होते हैं तो इससे पहले आधे आते हैं तो यण बन जाती। और यण कभी ऐसे मत लिख देना, इसके साथ हलंत लगेगा ही, ठीक है। अयादि में क्या होते हैं? तीन पेड़ वाले होते हैं, पवन, पावन, इस तरीके से, नयन, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट है परमाणु शब्द में कौन सा समास है? समास मैंने बता दिया, किसमें होता है? शब्दों में होता है, ठीक है। द्वंद्व में क्या होता है? योजक चिन्ह होता है इस तरीके का, दोनों पद प्रधान होते हैं, ठीक है। तत्पुरुष समास में दूसरा पद प्रधान होता है या उत्तर पद प्रधान होता है, बहुब्रीहि में अन्य पद प्रधान होता है। परमाणु मतलब परम है जो अणु, है जो या के समान आ जाए तो कर्मधारय लगाना, आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। अगर कभी भी ये आ जाए सुर्ख लाल, मतलब विशेषण विशेषण आ जाए कभी भी, विशेषण विशेषण, तो भी क्या होता है? कर्मधारय। जैसे सुर्ख लाल कह दे तो वो भी वही होगा, ठीक है। इतना ही याद रख लो अभी। नेक्स्ट, वैज्ञानिक शब्द में प्रत्यय पूछ रहा है तो प्रत्यय कहाँ लगते हैं? पीछे या शब्द के अंत में, ठीक है, याद रखना। प्रत्यय कितने प्रकार के होते हैं? दो। कौन कौन से? कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। ये पांच प्रकार के होते हैं, आठ प्रकार के होते हैं। इनकी संख्या कितनी है? अट्ठाईस। अट्ठाईस ना मिले ऑप्शन में तो बयालीस लगाना। देखो विज्ञान मूल शब्द है इसमें, प्लस एक वैज्ञानिक, क्या हो जाएगा? विज्ञान प्लस एक वैज्ञानिक, आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट, अपरिहार्य, इसमें उपसर्ग बताना कौन सा है? अपरिहार्य, अ प्लस परिहार्य, आंसर क्या हो जाएगा? बी। उपसर्ग कहाँ के कहाँ लगते हैं? आगे। और उपसर्ग क्या होते हैं? शब्दांश, ठीक है। उर्दू में कितने उपसर्ग हैं? उन्नीस, संस्कृत में बाईस, ठीक है, और हिंदी में कितने होते हैं? बारह। यूज करते हैं हम इसमें से दस, याद रखना इतना। अच्छा एक चीज़ बताऊं, अगर थोड़ा भी उपसर्ग पड़ा होगा ना तो हार्य और या तो उपसर्ग होता ही नहीं, दो तो ऐसे ही निकाल सकते हो आप। अ प्लस परिहार्य, इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है। अपरिहार्य का कोई अर्थ बताना आप में से, जो बता देगा मान जाऊंगा कि हाँ सीरियस स्टूडेंट है वो। अपरिहार्य का अर्थ क्या होगा ये बताना। नेक्स्ट, हमारे वैज्ञानिकों के जीवन सुख और दुख से लेकर काफ़ी अटकलें लगाई जाती हैं, इसमें ये बताना है कौन सा संज्ञा है। देखो वैज्ञानिकों, कुछ सोचना ही नहीं, क्या आ रही है? बहुवचन बन रहा है, और बहुवचन किसका बनता है? बहुवचन बनता है केवल किसका? जातिवाचक का। व्यक्तिवाचक का बहुवचन बनता नहीं, समूह है नहीं है, ठीक है, भाव है नहीं है, आंसर क्या हो जाएगा? ए। एक सेकंड में निकाल सकते हो। नेक्स्ट, और यहाँ कैसे पहुंच गए, वाक्य में ये बताना कौन सा सर्वनाम। वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? अर्थ के आधार पर होते हैं आठ प्रकार के, रचना के आधार पर होते हैं तीन प्रकार के। कैसे पहुंच गए, क्या पूछ रहा है ये, क्या पूछ रहा है? प्रश्न पूछ रहा है, कैसे पहुंच गए, ठीक है। अब देखो सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं? सर्वनाम छह भेद होते हैं सर्वनाम के, और सर्वनाम की संख्या पूछ ले कितनी, तो ग्यारह है, ठीक है। दोनों चीज़ें अलग अलग याद रखना। निजवाचक बहुत पूछा जाता है, मैं स्वयं कर लूँगा, मैं खुद कर लूँगा, इस तरीके के शब्द आते हैं। पुरुषवाचक तीन प्रकार का होता है, उत्तम, मध्यम, अन्य, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट, नेक्स्ट है अच्छा प्रबंधन ऊपर उठाने और पीछे गिरने की प्रक्रिया का अनवरत, अनवरत मतलब होती है कंटिन्यू चलती है, जारी रखता है। इसमें विशेषण बताना ये कौन सा विशेषण है। अच्छा, अच्छा कोई संख्या नहीं है, सार्वनामिक है नहीं है, और क्या ये निश्चय कुछ है नहीं, ठीक है, ये क्या गुण है ये। अच्छा लड़का ऐसे बोल लो, अच्छी लड़की या अच्छा लड़का, ये क्या हो सकता है, गुण हो सकता है, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा इसका, डी। नेक्स्ट देखो, पशु नहीं वीर तुम, निम्न में से कौन सी भाववाचक संज्ञा बतानी है। अब चीज़ याद रखना, वीर क्या है बताओ, वीर पुरुष, ये क्या हो जाएगा, विशेषण हो जाएगा, क्या हो जाएगा, विशेषण। पशु क्या हो जाएगा, जातिवाचक संज्ञा। अब देखो ये और ये दोनों त्व, सॉरी दोबारा बताऊं, त्व और ता दोनों से ही क्या बनाते हैं, भाववाचक संज्ञा बनाते हैं। मगर ये और ये दोनों दे रखे हैं ऑप्शन में, तो हमेशा क्या लगाओगे आप, इसे सही लगाओगे। ये दोनों एक साथ आ जाए ना, वैसे देगा नहीं, तो आप इसे सही करके आओगे पशुत्व को, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा इसका, बी। क्या हो जाएगा, बी। दोबारा सुन लेना, जब ये दोनों ऑप्शन में हो ना तो आप इसे टिक करोगे। नेक्स्ट, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन करने पड़ते हैं। तप्त आंसू बहाती है, आंसू का क्या बताना है, तत्सम रूप बताना है। आंसू का बनेगा अश्रु। अब एक चीज़ याद रखना, ये छोटे ऊ की मात्रा आती है अश्रु में और सूरज में भी। सूरज का क्या होता है पर्यायवाची, तरणी, ये होता है सूर्य का। अगर कर दे क्या तरणी, तो ये किसका हो जाता है, नाव का, ठीक है, याद रखना। और ये ना अश्रु छोटे ऊ की मात्रा आएगी, याद रखना आंसू में, ठीक है। नेक्स्ट देखो यहाँ पे तो बड़े ऊ की दे रखी है, मगर इसमें क्या हो जाती है, छोटी। और देखो जितना ये आंसू लिख रहा है ना इस तरीके से, तो ये जितने भी चंद्र बिंदु आती हैं ये सब क्या होते हैं, तद्भव होते हैं, ठीक है, याद रखना। और अर्थ के आधार पर कितने प्रकार के होते हैं, सब दो प्रकार के, सार्थक और निरर्थक, ठीक है, इसे भी याद रखना। रचना के आधार पर कितने प्रकार के होते हैं, सब तीन प्रकार के, रूढ़, यौगिक, योग रूढ़। नेक्स्ट, दुर्बल में संधि पूछ रहा है कौन सी। अच्छा एक चीज़ सिखा दूंगा आज, संधि कितने प्रकार की होती है, तीन, स्वर, व्यंजन, विसर्ग। संधि शब्द में कौन सी संधि है, समधंधि, व्यंजन संधि, ठीक है। और संधि किसमें होती है, वर्णों में होती है। देखो एक चीज़ याद रखना, इसमें तो पहले बता दूं दोहो धन बल होगा, ये हो गया संधि। अगर पूछ लेता उपसर्ग कौन सा है, उपसर्ग होता है ये, उपसर्ग पूछता तो दूर। अब एक चीज़ दोबारा सिखा दूं, उपसर्ग संधि, उपसर्ग तो होते हैं दुर और निर, ठीक है, और दोह और नेह ये क्या होते हैं, संधि में हम इन्हें यूज करते हैं, ठीक है। उपसर्ग में किसका, इनका यूज करते हैं। दोनों अलग अलग चीज़ें याद रख लेना, हद से ज़्यादा डाउट होता है लोगों को, सच बता रहा हूँ। और ये ये क्वेश्चन ना बहुत पूछा जाता है, इसीलिए स्टार मार्क लगा के लिखना। अगर उपसर्ग पूछे ना तो दुर और निर होते हैं, ये उपसर्ग नहीं होते दो और निर, इसे तो संधि होती है बस। नेक्स्ट, समर सूर क्रूर नहीं, इसमें से ये बताना है असंगत क्या है। सूर का मतलब क्या होता है, सूर का मतलब होता है सूरमा, वीर, योद्धा, विजेता नहीं होता। आंसर क्या हो जाएगा इसका, डी। क्या पूछा था इसमें, असंगत, या नहीं पूछा है। नेक्स्ट, उत्थान का क्या होगा बताओ? उत्थान का हो जाए पतन, जय का हो जाएगा पराजय, उदय का हो जाएगा अस्त, ठीक है, हार का हो जाएगा क्या? जीत। नेक्स्ट, प्रस्तर मतलब क्या होता है? प्रस्तर मतलब होता है पत्थर। प्रस्तर क्या होता है? पत्थर, ठीक है, आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। नेक्स्ट, इसमें से बताना चमू शब्द का समानार्थी क्या है? चमू का होता है सेना। क्या होता है? सेना, ठीक है। और एक होता है कूच, इसका मतलब होता है प्रस्थान। तो सेना क्या करती है? प्रस्थान, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट, इसमें से बताना है कि उपयुक्त गद्यांश वही है, मतलब कि मैंने गद्यांश से उठाई क्वेश्चन। चेतन का विलोम क्या होगा? जड़ का होता है चेतन, ठीक है। नेक्स्ट, अब इसमें बताना है कि कौन सा शब्द क्रम बताना है। पहले तत्सम बताओ, फिर तद्भव, देशज, विदेशज, इन चार में से कौन सा तत्सम है? मुझे मुझे ये जरूर पता है कि विदेशज कौन सा है इसमें, बताओ कैसे। जो तुर्की के होते हैं ना शब्द, उसमें आते हैं बम, चाकू, ये सब जितने भी हथियार वाली चीज़ें ना, ये सब तुर्की में आते हैं। और बम केवल किसमें दे रखा है? बी में दे रखा है। कभी कभी एक छोटा सा ऑप्शन पूरा क्वेश्चन सही करा देता है आप, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। सॉरी, वो थोड़ा सा ना बीच में डिस्टर्बेंस हो गया। विदेशज कौन सा है? बम, इससे निकाल लेना, आंसर हो जाएगा ये बी, ठीक है। नेक्स्ट, इतने ही क्वेश्चन थे, बाकी एक क्वेश्चन है आपके लिए, वो ये है चौराहा, इसमें कौन सा समास है ये आप बताओगे, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन, राम, इसमें कौन सी संज्ञा है ये आप बताओगे, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन, संधि कितने प्रकार की होती है ये आप बताओगे, ठीक है। तीन क्वेश्चन आपके लिए, बाकी अपना अपना ख्याल रखना, बाकी जो डाउट आया वो को पूछ लेना कमेंट बॉक्स में जाके, और सारे लिंक्स वगैरह पीडीएफ वगैरह सब मिल जाएगी, उसका टेंशन मत लेना। इसी के साथ अपना अपना ख्याल रखना। जय हिंद, जय भारत।